भारत और उस्ट्रेलिया के बीच खेले जा रहे दूसरे वंडे माच में स्टीवन स्मिथ और उस्ट्रेलिया एटीम अमपायर अनिल चोधरी से उलजती नजर आए मामला था होदिक पांडिया के रन आउट का दरसल भारतिय पारी के 48 वे शुव के दोरान कोलकाटा के मैदान पर बारिश शुरू हो चुकी थी इस दोरान के इन रिचाद असन गेंद बाजी कर रहे थे ओव की चौथी गेंद को होदिक पांडिया ने हवा में खेल दिया और गेंद को सा स्मिथ ने केच कर लिया लेकिन क्यूंकि गेंद कमर के काफी उपर थी और इसलिए एमपार ने गेंद को नो करार दे दिया इसी बीच बारिश काफी तेज हो चुकी थी और एमपाररों ने माच को रोकने का फैसला किया लेकिन तभी सा मित ने गेंद को कैच करने के बाद रिचाद असन की तरफ फिंकी और उन्होंने पांडिया को रन आउट कर दिया स्मिथ हप कैच की नहीं बलकी रन आउट की अपील करने लगे लेकिन एमपार ने अपील को ठुकरा दिया इस दौरान माच रुप चोक श्था लेकिन स्मिथ और पूरी टीम एमपारों से बातचीद करने लगी और लगातार अपील करती रही लेकिन इसके बावजूद एमपारों ने आस्ट्रेलियाई टीम की रन आउट की अपील ठुकरा दी क्या है नियम स्मिथ की नो बाउट पर बाद टीम खिलाडी को रन आउट कर दे तो वो आउट होता अस्ट्रेलियाई खिलाडियों को इस नियम के बारे में पता नहीं था और इसलिए वो अमपारों निल चोधरी से उलच पड़े